वन रैंक वन pension revision पर बड़ा अपडेट, सरकार ने मांगा सुप्रीम कोर्ट से एक्स्ट्रा टाइम। आखिरकार पेंशनर्स को कितना करना पड़ेगा इंतजार। दोस्तों नमस्कार, स्वागत करते हैं आपका एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज का हमारा video वन रैंक वन pension यानी कि orop रिवीजन के बारे में है। जैसे जैसे टाइम बीतता जा रहा है दोस्तों, सरकार को और भी टाइम चाहिए वन रैंक वन pension revision के लिए। दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, ये मेजर जनरल सतबीर सिंह जी ने कुछ ट्वीट किए हैं। इसके बाद हम आपको एक लेटर दिखाएंगे जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने सुप्रीम कोर्ट को लिखा है, जिसमें उन्होंने टाइम एक्सटेंशन मांगा है। तो अगर आप पेंशनर्स हैं या फिर फैमिली पेंशनर्स हैं तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को साथी दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर करें ताकि वो भी इसके बारे में जान सकें। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें ताकि ताज़ा अपडेट हम आपके सामने जल्द से जल्द लेके आ सकें। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न गवाते हुए बढ़ते हैं आज की हमारी वीडियो की तरफ। दोस्तों गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक लेटर लिखा है सुप्रीम कोर्ट को, जिसमें उन्होंने orop रिवीजन के लिए टाइम एक्सटेंशन मांगा है। मेजर जनरल सतबीर सिंह जी ने ट्वीट करके बताया। तो पहले हम मेजर जनरल सतबीर सिंह जी के कुछ ट्वीट देख लेते हैं, उसके बाद हम वो लेटर भी देखेंगे जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने सुप्रीम कोर्ट को भेजा है। तो पहले हम मेजर जनरल सतबीर सिंह जी के कमेंट देख लेते हैं। पहला कमेंट जिसमें उन्होंने लिखा है, government has filed application in honourable Supreme Court for three months extension of time to implement 16 March 2022 judgment. यानी कि सरकार को और भी टाइम चाहिए orop रिवीजन के लिए। तीन महीने का और टाइम मांगा है सरकार ने सुप्रीम कोर्ट से। Reason given are contrary to PCDA letter and honourable PM inform chiefs that 2000 crore cap for payment OROP arrears. इनका कहना है कि जैसे पीसीडीए ने इन्हें लेटर दिया था जिसमें उन्होंने कहा था कि हम पूरी तरीके से रेडी हैं, बस गवर्नमेंट के द्वारा ऑर्डर का हम वेट कर रहे हैं, जैसे ही गवर्नमेंट ऑर्डर दे देती है हम सर्कुलर जारी कर देंगे। लेकिन अब सरकार ने सुप्रीम कोर्ट से टाइम मांग लिया है एक्स्ट्रा। इसका मतलब है कि ये दोनों बातें अलग हो गई। जो पीसीडीए ने इनको लेटर दिया था वो बिल्कुल अलग है इससे। तो दोस्तों जो एस्टिमेट रखा गया है एरियर के लिए, भुगतान के लिए, वो रखा गया है दोस्तों 2000 करोड़ रुपए। दोस्तों पूरी बात निकल के सामने आती है कि सरकार ने तीन महीने का और एक्स्ट्रा टाइम मांगा है सुप्रीम कोर्ट से वन रैंक वन pension revision के लिए। दूसरी बात निकल के सामने आती है कि पीसीडीए ने इन्हें जो लेटर दिया था कि हम पूरी तरीके से रेडी हैं और गवर्नमेंट के ऑर्डर का हम वेट कर रहे हैं, जैसे ही गवर्नमेंट ऑर्डर देती है हम सर्कुलर जारी कर देंगे। तो ये दोस्तों ये भी गलत साबित हुआ।
दूसरा कमेंट हम सतबीर सिंह जी का देखते हैं, जिसमें उन्होंने कहा है, while IESM will pursue OROP legal case and review petition in Honorable Supreme Court. Government is requested to pay the arrear earliest. इनका कहना है कि हमारी टीम आने वाले टाइम में रिव्यू पिटीशन को देखेंगे, जिनका उसका क्या निर्णय रहता है और क्या होता है उसके बारे में हमारी टीम इसके बारे में जांच करेगी। और ये अनुरोध कर रहे हैं सरकार से कि सरकार जल्द से जल्द पेंशनर्स को उनका एरियर भी प्रदान करे। तो दोस्तों, अब हम वो लेटर देख लेते हैं जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने सुप्रीम कोर्ट को लिखा है टाइम एक्सटेंशन को लेकर। ये आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, ये वो लेटर है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने सुप्रीम कोर्ट को लिखा है in the Supreme Court of India. ये एक रिट पिटीशन है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा डाली गई है सुप्रीम कोर्ट को, जिसका सब्जेक्ट है दोस्तों application by and on behalf of the Union of India for extension of time, यानी कि टाइम एक्सटेंशन मांगा जा रहा है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा सुप्रीम कोर्ट से। ये लेटर सुप्रीम कोर्ट को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लिखा है। इसमें क्या कहा गया है वो भी हम जान लेते हैं दोस्तों। इसमें लिखा गया है दोस्तों, grant further three months time beyond 15 June 2022 to implement the judgment dated 16 March 2022 passed by this honourable court in WP number 419 of 2022 in the interest of justice. जो सुप्रीम कोर्ट का आदेश था दोस्तों कि तीन महीने के अंदर अंदर वन रैंक वन pension revision table जारी कर दी जानी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट का निर्णय था कि 16 मार्च 2022 को सरकार को वन रैंक वन pension revision table जारी करनी है। सरकार ने उसको नहीं माना, उस ऑर्डर को सरकार ने डिनाई कर दिया और अब सरकार पिटीशन के थ्रू और टाइम मांग रही है सुप्रीम कोर्ट से। जी हाँ दोस्तों, 15 जून 2022 से आगे के तीन महीने होंगे जो सरकार ने सुप्रीम कोर्ट से मांगे हैं, यानी कि जून, जुलाई, अगस्त, और ये मैटर सितंबर तक भी खिंच सकता है। और वो तीन महीने 15 जून 2022 से आगे कब कंप्लीट होंगे इसकी डेट निश्चित नहीं की गई है पिटीशन में कहीं पे भी। दूसरे पॉइंट में क्या लिखा गया है दोस्तों, pass any other order orders as this honourable court may deem fit and appropriate in the circumstances of the case, यानी कि इस मामले में सुप्रीम कोर्ट कोई भी आदेश जारी कर सकती है टाइम एक्सटेंशन को लेकर, या फिर आगे इस पे कोई भी घोषणा कर सकती है। तो दोस्तों फिलहाल orop और भी तीन महीने के लिए खिंच गया है। orop का रिवीजन कब होगा कोई भी निश्चित डेट नहीं दी गई है। पेंशनर्स को और भी लंबा इंतजार करना पड़ सकता है। पता नहीं सरकार पेंशनर्स को कितना इंतजार कराएगी और कब वन रैंक वन pension revision table जारी करेगी। तो दोस्तों, आपकी क्या राय है इस वीडियो के बारे में, हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को साथी दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें और बेल आइकन को भी प्रेस ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्द ही हाजिर होंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बने रहें हमारे साथ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।